Hello students, welcome back to Pushp Classes, a competition venture of Science Commerce Academy Dharamshala. I'm your chemistry educator Payal and today we are going to start with our first lecture of HALOALKANE and HALOARENE. Okay बेटा, सबसे पहले चैप्टर का मतलब समझते हैं। हेलो एल्केन और HALOARENE का क्या मतलब है। हेलो मीन्स हम लोग बात कर रहे हैं किसकी, हेलोजन की, ठीक है। अब हेलोजन्स की अगर हम लोग बात करें बेटा तो हेलोजन्स आते हैं हमारे पास ग्रुप 17 में। कौन कौन है? Fluorine, chlorine, bromine and iodine. Halogen के आउटर मोस्ट शेल में इलेक्ट्रॉन होते हैं N S two, N P five, ठीक है। They only need one electron, तो इनकी वैलेंसी जो होती है वो क्या होती है हमारे पास, वन होती है। ये सेकंड पीरियड का, अ, मेंबर है, ये थर्ड पीरियड, ये फोर्थ पीरियड और ये फिफ्थ पीरियड का मेंबर है, ठीक है। अब अगर हमें बोला है हेलो एल्केन, एल्केन मतलब हमारे पास क्या है, कार्बन की क्या होगी, एक लॉन्ग चेन है, ठीक है, कार्बन की बात कर रहे हैं हम। अगर हमें बोला है एरीन, तो एरीन हमें बोला हुआ है कि हमारे पास, हम यहाँ पे एरोमेटिक कंपाउंड और वो भी हम सिर्फ बेंजीन की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो अगर हमारे पास कार्बन की चेन के साथ हमारे पास एक हेलोजन जुड़ जाए, हेलोजन को हम एक्स से डिनोट करते हैं, तो अगर एक हेलोजन जुड़ जाए तो उसे हम लोग क्या बोलेंगे, this is your HALOALKANE। और अगर आपके पास बेंजीन के रिंग के साथ एक हेलोजन जुड़ जाए तो उसे हम क्या बोलेंगे, HALOARENE। ओके ओके। अब हमारे पास नेक्स्ट अगर हम लोग बात करते हैं कि एल्काइल और एराइल हेलाइड्स मतलब आर एक्स और एरोमेटिक के लिए A R X can be classified depending on the number of halogen atoms. देखो अगर मेरे पास आर के साथ सिर्फ एक है तो मैं इसको क्या बोलूंगी, एक ही हेलोजन एटम है तो this is called your mono halogen, ठीक है, या मोनो हेलाइड। फिर यहाँ पे क्या जाएगा, di for two atoms, more than two होगा तो पॉली हेलोजन्स आ जाएंगे, तीन चार तीन हुए तो ट्राई, चार हुए तो टेट्रा कंपाउंड्स, जैसे we have a chloroethane, chloroethane मतलब वी हैव अ इथेन और उसके साथ क्या है, क्लोरीन है, तो एक ही क्लोरीन है, क्लोरीन इथेन, ठीक है। अगर मान लो ऐसे होता हमारे पास इधर भी सी एल आ गया हमारे पास और मेरे पास इधर भी सी एल है, तो मैं क्या लिखती, one two three, one three dichloro, अ, प्रोपेन। तो इस तरह से मतलब दो क्लोरीन है ना तो क्या वर्ड यूज हो रहा है, डाई हो रहा है। तीन क्लोरीन लग जाते तो क्या वर्ड यूज हो जाता है, ट्राई यूज हो जाता है। तो इस तरह से हम हेलोजन एटम्स कितने हैं उसके ऊपर डिपेंड करेगा कि मोनो, डाई, ट्राई, पॉली आप क्या बोलेंगे। सेकेंड आता है हमारे पास based on the compounds containing S P three hybridise carbon halogen bond. देखो एल्काइल हेलाइड अगर हेलो एल्केन्स की बात करें हमारे पास, तो हमारे पास हेलो एल्केन में क्या आ जाता है कि जहां पे आपके पास सी कार्बन है हमारे पास, कार्बन के साथ जो भी बॉन्ड है वो सारे क्या है, सिंगल बॉन्ड है और क्या लग रहा है, एक्स लग रहा है। अब देखो ये अल्फा कार्बन हुआ, ये बीटा हुआ, गामा हुआ, इस तरह से चलता है। अब अल्फा कार्बन, एक चीज हमेशा याद रखना, मैं यहीं पे करवा देती हूँ कि अगर कार्बन के साथ सारे बॉन्ड सिंगल है तो वो क्या होता है, एस पी थ्री हाइब्रिडाइज। अगर कार्बन की किसी भी साइड डबल बॉन्ड आए तो उसे हम बोलते हैं एस पी टू, और अगर कार्बन के साथ ट्रिपल बॉन्ड आए तो वो क्या है हमारे पास, एस पी हाइब्रिडाइज्ड, ठीक है।
तो हमने बोला एल्काइल हैलाइड, एल्काइल हैलाइड में हमारे पास आते हैं प्राइमरी, सेकेंडरी एंड टर्शरी आते हैं, ठीक है। अब देखो हमारे पास प्राइमरी बताना है हमें, हमें सेकेंडरी बताना है एंड हमें टर्शरी बताना है। तो बेटा कार्बन के साथ अगर हमारे पास एक एल्काइल ग्रुप है और बाकी हाइड्रोजन प्रेजेंट है और ये आ गया हेलोजन, तो एक ही एल्काइल ग्रुप है ना, एल्काइल मतलब एक कार्बन की चेन एक ही है हमारे पास, तो हम उसे क्या बोलेंगे, प्राइमरी। अब कार्बन के साथ अगर हमारे पास दो एल्काइल ग्रुप है, मतलब फर्दर दो कार्बन के डिफरेंट कार्बन के साथ ये अटैच्ड है, तो वो क्या हो जाएगा, secondary. And if carbon is attached further three alkyl group या तीन कार्बन के साथ, तो वो क्या जाएगा हमारे पास, that is your tertiary, ठीक है, ओके। फिर आते हैं बेटा हमारे पास, ये तो आ गया कौन सा, एल्काइल हैलाइड। और देखो सबके साथ क्या है, सिंगल बॉन्ड है, सिंगल बॉन्ड है तो these are your what, sp3 hybridised है। फिर सेकंड आता है हमारे पास एलाइलिक हैलाइड। एलाइलिक हैलाइड क्या होता है बेटा हमारे पास कि जो आपके पास halogen atom bonded to sp3 hybridised carbon to carbon carbon double bond, मतलब मेरे पास एक कार्बन है, इधर डबल बॉन्ड, इधर कार्बन और यहाँ पे क्या है, हेलोजन। ये alpha and beta, alpha carbon जो होता है वो sp3 होता है और बीटा कार्बन जो होता है that is your what, sp2 hybridise. तो उसे हम लोग क्या बोलते हैं, that is called your what, allylic halides. Halogen है तो एलाइलिक हैलाइड, अगर कोई और ग्रुप जुड़ जाएगा तो उसका नाम आ जाएगा, ठीक है। Then third we have is your benzylic halide. Benzylic क्या होता है कि जब बेंजीन प्रेजेंट है और बेंजीन के ऊपर कार्बन प्रेजेंट है और उस कार्बन के साथ एक हाइड्रोजन की जगह एक ग्रुप कोई प्रेजेंट है तो उसे हम क्या बोलते हैं, बेंजाइलिक। हेलोजन के साथ this is alpha carbon, carbon के साथ सारे बॉन्ड सिंगल, तो कार्बन क्या है आपका, carbon is your sp3 hybridised. Okay okay, तो अब हम बात करते हैं विनाइलिक की, sorry, carbon containing sp2 hybridise carbon halogen bond, ठीक है, कि मतलब अल्फा कार्बन मेरा क्या होगा अब sp2। तो पहला ही हमारे पास आता है विनाइलिक। विनाइलिक में क्या होता है बेटा कि जो कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड है उसके साथ हेलोजन जुड़ा है। अब ये अल्फा कार्बन है, इसके साथ क्या है, डबल बॉन्ड है, तो ये क्या हो गया मेरे पास sp2, और यही हमारे पास क्या है, this is your vinylic halide. फिर आते हैं हमारे पास एराइल हैलाइड्स। एराइल हैलाइड्स मतलब बेंजीन जो है हमारे पास उसके साथ डायरेक्टली आपका अटैच्ड है हेलोजन। Now see ये कार्बन है मेरे पास, this is alpha carbon, इस अल्फा कार्बन के साथ में क्या है, डबल बॉन्ड है ना, तो ये क्या बन गया मेरे पास, this is your aryl halide, ठीक है, कि carbon is directly attached on aromatic ring. तो ये याद रखना, एलाइलिक क्या होता है हमारे पास, बेंजाइलिक क्या होता है हमारे पास, ठीक है, this is benzylic and this is vinylic and this is your aryl. Okay, ओके, अब हम थोड़ा सा आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर कर लेते हैं, जो सिंपल सिंपल बेसिक बेसिक सा है। अभी पहले वो देख लेते हैं कि हमें अगर कार्बन, जितना हमें पता है कि अगर आपको थोड़ा सा मैं रूल करवा दूं, हमारे पास प्रीफिक्स होता है, हमारे पास वर्ड रूट होते हैं, हमारे पास सफिक्स होते हैं। प्रीफिक्स में अगर कंपाउंड साइक्लिक है तो साइक्लो वर्ड आ जाएगा, नहीं तो प्रीफिक्स हम यहाँ पे एल्काइल ग्रुप्स लेंगे, मिथॉक्सी थॉक्सी की बात कर लेंगे, और जितने भी हेलोजन्स है ये हमारे क्या है, प्रीफिक्स है। फिर आता है वर्ड रूट। वर्ड रूट मतलब कितने नंबर ऑफ कार्बन एटम जो है वो प्रेजेंट है, वो हमें वर्ड रूट बताता है कि अगर एक कार्बन है तो उसको हम मिथ बोलते हैं, दो कार्बन है तो उसे हम क्या बोलते हैं, इथ, तीन कार्बन तो प्रॉप, इस तरह से जो चलता है। अब सुफिक्स में भी दो आते हैं कि अगर सिंगल बॉन्ड है तो हम एन लगाएंगे, ट्रिपल बॉन्ड है तो हम ई, सॉरी आइन लगाएंगे, और अगर हमारे पास डबल बॉन्ड है तो हम क्या लगाएंगे, ईन लगाएंगे, ठीक है। और यहाँ पे अगर कोई फंक्शनल ग्रुप अटैच होगा तो उसके लिए सुफिक्स लगता है। तो फंक्शनल ग्रुप वाला नहीं, हमने तो हेलोजन्स की बात करनी है। अब हेलोजन्स कहाँ प्रेजेंट है हमारे पास, वो तो प्रीफिक्स में प्रेजेंट है। अब <clears throat> अब हमें क्या दिया होता है बेटा कि अगर हमें कोई चेन दी है तो we have to first find out your what longest chain of carbon atom जिसमें हेलोजन एटम प्रेजेंट होगा, ठीक है। अब जिस कार्बन के साथ हेलोजन एटम प्रेजेंट है उसको सबसे स्मॉलेस्ट नंबर हमें देना है, ठीक है। अब कार्बन कंटेनिंग डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड जो है, triple bond is given the least number. मतलब अगर मेरे पास हेलोजन प्रेजेंट है बट डबल और ट्रिपल बॉन्ड प्रेजेंट है तो डबल और ट्रिपल बॉन्ड वाले कार्बन को स्मॉलेस्ट नंबर मिलेंगे और इस वाले कार्बन को क्या है, ज्यादा नंबर मिलेगा, ठीक है। अब अगर हमारे पास दो या तीन चार हेलोजन प्रेजेंट है तो हम उसके लिए क्या लगा देते हैं, डाई ट्राई टेट्रा लगाते हैं। और नेम ऑफ द कंपाउंड अगर हम बात करें, HALOALKANE है, हेलो एल्कीन्स है और हेलो एल्काइन है। एल्केन मतलब हमारे पास क्या जाएगा, सिंगल बॉन्ड, ईन मतलब डबल बॉन्ड, आइन मतलब ट्रिपल बॉन्ड को हम क्या कर रहे हैं, रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ठीक है। तो एक दो एग्जाम्पल्स करते हैं, फिर डिटेल में इसको और देखेंगे बाद में। ओके, सी फर्स्ट सबसे पहले हमारे पास एक एग्जाम्पल है, मान लो we have a carbon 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 and your Cl. अब ये लॉन्गेस्ट चेन बन गई मेरे पास, this is a longest chain, ठीक है, ये आ गया। अब क्लोरीन है हमारे पास नंबर वन, कार्बन के साथ जो हेलोजन है उनको स्मॉलेस्ट नंबर दो, थ्री फोर एंड फाइव, ठीक है। अब थर्ड पोजीशन पे सी एच थ्री ग्रुप है, this is your what, methyl group है, तो हम क्या लिखेंगे, इसका नाम क्या हो जाएगा, थ्री मिथाइल। अब प्रीफिक्स खत्म, हमारे पास सॉरी ये आ गया थ्री मिथाइल और वन क्लोरो, तो सी और एम में से पहले कौन आता है, सी आता है, तो वन क्लोरो थ्री मिथाइल कितने कार्बन है? पाँच। पेंट और सब में कौन सा बॉन्ड है? सिंगल तो पेंटेन। तो इस तरह से हम नॉमेनक्लेचर अब प्रैक्टिस करना और भी ज़्यादा नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग पहले यही करेंगे कि नॉमेनक्लेचर को थोड़ा सा और डिटेल में देखेंगे। फिर फॉर एग्जांपल we have कुछ क्वेश्चंस करेंगे एनसीईआरटी के, तो अभी तो मैं आपको बिल्कुल बेसिक बता रही हूँ नॉमेनक्लेचर में। अब देखो इसका नाम लिखना है, we have what one two three, तो इसको सेकेंड नंबर आया, सेकेंड नंबर पे ही क्या है, दोनों क्लोरीन है, तो क्या लिखेंगे हम, two comma two di chloro group attached है। कितने की चेन है, तीन की है, तो तीन के लिए प्रॉप, और तीनों के कार्बन के बीच में सिंगल बॉन्ड है, तो क्या जाएगा ए। एक और देख लेते हैं example, we have a carbon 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 double bond carbon and we have is your Cl. अब one two three four, simple सी बात है, यही चलेगा हमारे पास ट्रेंड। अब फर्स्ट पोजीशन पे क्या है, क्लोरो, तो समटाइम्स वन लिखने के कंपलसरी भी नहीं होता है, तो आप क्या लिख सकते हो, क्लोरो। अब क्या है हमारे पास, चार कार्बन है, ब्यूट। अब फर्स्ट कार्बन के साथ क्या है, डबल बॉन्ड, तो हम क्या लिखेंगे, ब्यूट वन इन। वन को रिप्रेजेंट करने की जरूरत नहीं है, आप डायरेक्ट क्लोरो ब्यूट वन इन भी लिख सकते हो। तो ये बड़ा बेसिक सा था, आज हमने चैप्टर की बस स्टार्टिंग की है, तो हम नेक्स्ट लेक्चर से क्या है इसमें डिटेलिंग में करेंगे कि किस तरह से हम है, आ, आपका आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर्स करते हैं, हमारे पास कुछ एनसीईआरटी के हम एग्जांपल्स भी देखेंगे एंड फिर हम चैप्टर को फर्दर प्रोसीड करेंगे। Okay, thank you and have a good day.